सीरियसली पढ़ लिए होते हैं स्कूल में ही। आंसर बताओ। Play, play important part, play important role, तो प्ले वर्ब का यूज किया जाता है ऐसी कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। तो ये जो पोर्ट्रे है, फिगर है, एक्सरसाइज है, सब गलत है। ये एक्सरसाइज का मतलब अभ्यास करना होता है, फिगर का मतलब होता है गुणा भाग कर लेना, एस्टिमेट कर लेना। फिगर का मतलब होता है एस्टिमेट करना, फिगर इट आउट, पता लगाओ इसका, ठीक है। एक्सरसाइज का मतलब होता है कोई काम करना, प्रैक्टिस करना। तो जो ग्रामर है ना तो वो कोई एक्सरसाइज करेगी ना वो एस्टिमेट करेगी, ठीक है। पोर्ट्रे का मतलब होता है चित्र बनाना, पोर्ट्रे करना मतलब किसी चीज़ को दर्शाना आर्ट के थ्रू, कला के थ्रू, ठीक है। तो वो भी नहीं आएगा तो प्ले आ जाएगा, इसमें आंसर आ जाएगा। In high school many of us never realise the importance that grammar would play in later life, ठीक है। डायरेक्ट इनडायरेक्ट आगे भाई, चलो दो तीन डायरेक्ट इनडायरेक्ट हैं, ये भी डिस्कस कर लेते हैं, फिर बाकी अगली क्लास में कर लेंगे, ठीक है। चलो बताओ भाई direct indirect. The boy said do lend me something to eat, लड़के ने कहा भाई मुझे कुछ खाने के लिए दीजिए, ठीक है। चलो, the boy asked me to lend him something to eat, the boy requested to lend him something to eat, the boy requested me to lend him something to eat, the poor boy said to lend him something to eat. एक बात बताना तुम लोग, he requested to help him, बताओ ये सेंटेंस सही है गलत? He requested to help him, he requested to help him, ये गलत है। क्यों गलत है समझना सारे बच्चे। इसने रिक्वेस्ट किया, किस चीज की रिक्वेस्ट किया कि उसकी मदद करें, लेकिन रिक्वेस्ट करी किससे और मदद करेगा कौन? हमने क्या पढ़ा कि अगर हम कभी किसी वर्ब के बाद में कोई इन्फिनेटिव लिख देंगे तो वो जो वर्ब है उसका सब्जेक्ट ही उस इन्फिनेटिव का सब्जेक्ट माना जाएगा, मतलब हमें इसका सब्जेक्ट इसी को मानना पड़ेगा। तो कहने का मतलब उसी ने रिक्वेस्ट की खुद की मदद करने के लिए, तो ये गलत है। इसने रिक्वेस्ट किसी और से करी होगी, तो जिससे इसने रिक्वेस्ट करी ना वो पर्सन यहाँ पे मिसिंग है, तो ये गलत है। आपको लिखना चाहिए he requested me, he requested them, he requested others, इस तरीके से कुछ लिखना चाहिए, जो यहाँ पे लिखा नहीं तो इस वजह से गलत है। अब यहाँ जाओ, the boy requested to lend him, ये इसी वजह से गलत होगी कि उसने किससे रिक्वेस्ट करी, जिससे उसने रिक्वेस्ट किया ना वही इस टू लेंड वर्ब के लिए सब्जेक्ट का काम करेगा, जो कि यहाँ पे मिसिंग है, तो ये सेंटेंस गलत, ये भी गलत, इसी वजह से ये भी गलत। The boy requested me to do lend, अब ये जो टू के साथ में हमने डू लिख दिया ये गलत है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे लैंड खुद ही वर्ब है तो हमें डू लिखना नहीं चाहिए था, तो इस वजह से ये गलत हो गया, तो ये रहा आंसर।
The boy urged me, अर्ज का मतलब रिक्वेस्ट करना ही होता है, ठीक है, अर्ज का मतलब भी रिक्वेस्ट करना होता है, रिक्वेस्ट ट्रांजिटिव वर्ब है। हाँ, the boy urged me to lend him something to eat, boy ने मुझसे अर्ज किया कि मैं उसको कुछ खाने के लिए दूं, तो जो टू लैंड वर्ब है ना, इसका मैं सब्जेक्ट बन गया और अर्ज का मैं ऑब्जेक्ट बन गया, मतलब उसने अर्ज मुझसे किया कि मैं उसे दूं उधार कुछ खाने के लिए, ठीक। तो आंसर क्या हो गया बच्चे इसमें, A, the boy urged me to lend him something to eat, बाकी सब गलत हो गया। अगला क्वेश्चन देखो, they said we are sorry we have been very rude, उन्होंने कहा कि भाई हम, हम शर्मिंदा हैं, हमें खेद है, we have been very rude मतलब हमने बड़ा मतलब रूड काम किया है। चलो आंसर बताना, वी आर सॉरी का जब चेंज करोगे तो हो जाएगा दे वर सॉरी, तो दे वर सॉरी किसी में लिखा नहीं लिखा, विद रिग्रेट लिख दे, चलो कोई बात नहीं वो भी चलेगा, ठीक है। वी हैव बीन को चेंज करोगे तो जाएगा they had been, they had been किस किस में लिखा, they had been very rude, they had been very rude, they had been very rude, they have been very rude. चलो ये तो गलत हो गया क्योंकि इसमें टेंस नहीं चेंज करा। दे एक्सक्यूज, एक्सक्यूज का मतलब था माफ कर देना, उन्होंने माफ नहीं किया, एक्सक्यूज नहीं किया उन्होंने, एक्सक्यूज तो दूसरा करता है दूसरा, ठीक है, तो ये गलत हो गया। They requested with regret, request भी है नहीं। They confessed with regret, confess का मतलब स्वीकार कर लेना कि आपने कुछ गलत किया और आप बाद में आप उसको मान लो कि आपने ऐसे किया, हम्म। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चे, दे कन्फेस्ड विद रिग्रेट, मतलब खेद के साथ में उन्होंने ये स्वीकार कर लिया, कन्फेस कर लिया, मतलब अपनी गलती को मान लिया। किस चीज को गलती मान लिया, रूड होना गलत ही है भाई, रूड होना तो गलत है, तो उन्होंने कन्फेस कर लिया that they had been very rude. तो इसमें देखो टेंस भी चेंज हो गया और हमारा मीनिंग भी सेम रिटर्न हो गया, तो आंसर हो गया बी। नेक्स्ट देखो, she said to us if you do your best you will surely pass. She said to us, उसने हमसे कहा, if you do your best, अगर तुम अपना बेस्ट करोगे ना, यू विल श्योरली पास, तो तुम जरूर पास हो जाओगे। अब ये जो यू यूज किया है किसके लिए यूज किया, अस के लिए यूज किया, तो अस के अकॉर्डिंग अगर इसे चेंज करोगे तो ये हो जाएगा यू, ठीक है, और योर हो जाएगा आवर, और ये यू हो जाएगा, नहीं सॉरी ये वी हो जाएगा क्योंकि ये फर्स्ट पर्सन है ना, तो यू हो जाएगा वी, ये हो जाएगा आवर, ये हो जाएगा वी। तो अब देखो कहाँ पर ऐसा ऑप्शन है, इसमें तो सी लिखा हुआ है तो गलत है, ठीक है, ये गलत है। इसमें वी, अच्छा वी के साथ आना था आवर लिख दिया योर, तो ये भी गलत हो गया, ठीक। इसमें लिखा है she told us that if they did, इसमें दे लिख रखा है, चेंज ही नहीं किया तो ये गलत हो गया। If we did our best she would, ये तो सारे गलत आ गए।
<laughs> एक मिनट, अब इसमें क्या है, ये वी सही लिखा हुआ है तो, और ये वी सही लिखा हुआ है, ये योर गलत है, इसमें ये वी सही लिखा, आवर सही लिखा, तो ये सी गलत है। एक मिनट बच्चे, गलती हो गई कुछ, ये सारे गलत हो गए, मतलब इनमें से कोई सही है ही नहीं। या तो हम इसे आवर कर दें तो सही हो जाएगा, या हम इसे वी कर दें तो सही हो जाएगा। तो एक काम करते हैं, क्वेश्चन तो हमें फिलहाल में समझ में आ ही गया, ठीक है, तो हम इसको ना वी कर देते हैं, एक काम करते हैं इसको वी कर देते हैं, ये गलती से सी हो गया होगा, ठीक है, ध्यान नहीं दिया होगा, तो ये वी सही हो गया, ये आंसर है, तो आंसर हो गया डी। ध्यान नहीं दिया उसमें सारे ही गलत हो गए। ये सही हो सकता था इसमें अगर आवर होता, ये सही हो सकता है अगर इसमें वी हो, सी लिखा था ना, तो वी कर देंगे तो ये सही हो जाएगा, तो आंसर डी को सही मान लो। चलो।